जय माता दी दोस्तों, और सब कैसे? I hope सब बढ़िया होंगे, हम सब भी बढ़िया हैं। दोस्तों, मिनटों में हम बिना केमिकल के ठाकुर जी को कैसे साफ़ कर सकते हैं, वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिएगा दोस्तों, यहाँ मैंने ले लिया है आटा और यहाँ ले लिया हल्दी और ले लिया है घर का दही। दही खट्टा हो तो ज़्यादा सही रहेगा। और इस तरीके से हम इनको उपटन टाइप का बना के हल्दी और आटे और दही से इस तरीके का उपटन बना के कोई भी केमिकल नहीं डालें, सिर्फ़ हल्दी और उपटन बनाएँ। हल्दी, आटा और हल दही, तीन चीज़ों के अलावा और कोई चीज़ ना डालें। बस और इसी से, इसी तरीके से जैसे मैंने लगा के उपटन से पूरा शरीर ढक के रख दिया है, पूरा शरीर ढक के रख दिया है, उसी तरीके से आप भी रख सकते हैं। तो देखिएगा, यहाँ मैंने इनको बैठा दिया है, दही डाला है तो अब मैं इनको फिर से ही उसी से, उसी उपटन से थोड़ा सा हल्के हाथों से ही क्या कहते हैं, कर दें। और मैं ये आपको लग रहा होगा बिल्कुल इनके उपटन लगा रही हूँ दोस्तों। और फिर इनका कलर देखिएगा, कोई भी केमिकल की ना पता पीताम्बरी आती है, ना किसी भी कोई भी कलर करने की मतलब केमिकल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। एकदम साफ़ हो जाएँगे घर ही के सामान से। और देखिएगा इनको कोई यहाँ पहुँचेगा, क्योंकि ये उपटन वगैरह तो हम भी हल्दी आटा वगैरह तो हम भी सब लगाते हैं। इसी तरीके से हम घर में बिना नुकसान पहुँचाए ठाकुर जी को साफ़ कर सकते हैं। तो देखिएगा यहाँ जैसे बच्चों को कान वगैरह साफ़ किए जाते हैं उस तरीके से मैं कर रही हूँ। इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं दोस्तों। और आपको ये तेज़ लग रहा होगा, लेकिन मैं बहुत सॉफ्ट तरीके से कर रही हूँ और एकदम साफ़ हो जाएँगे दोस्तों। बिना केमिकल के इस तरीके से ठाकुर जी को हम साफ़ कर सकते हैं और कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ इसी तरीके से। तो देखिएगा, और मैं एकदम फेस पे बड़े आराम से, और ये दही रखा है और हल्दी है और आटा है और कोई तीसरी चीज़ नहीं है दोस्तों। और इससे पीतल के जो बर्तन वगैरह होते हैं तो वो हैं, और मैंने आज निकाले हैं पीतल के बर्तन जो मेरी शादी के रखे हैं, तो वो निकाल दिए हैं। आज मैं इन्हीं में भोग लगाऊंगी, वो करूँगी। तो देखिएगा इनको मैं एक मिनट से दो मिनट तक तो मैं लगा के उबटन वगैरह लगा के रख सकते हैं और वैसे ही रख देंगे हम। तो देखिएगा यहाँ एक से डेढ़ मिनट हो गया है यहाँ, और मैंने इनको लगा के रख दिया। कलर आपको दिखाई दे रहा होगा और कितने ये अच्छे से हैं। और हाँ दोस्तों, तेल बिल्कुल भी ना डालें क्योंकि उबटन बनाने में तेल वगैरह पड़ता है। तो यहाँ मैंने दूसरी परात ले ली है पीतल की और इस इनको स्नान करा रही हूँ सादा पानी से, और एकदम नए जैसे चमकने लगे हैं। देखिएगा एकदम क्लीन हो गए हैं दोस्तों। इसी तरीके से आप भी अपने ठाकुर जी को साफ़ कर सकते हैं। और ये मत कहिएगा कि वही पानी, क्योंकि हमें जो इन पे लगा है तो उसको साफ़ करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बाद में तो साफ़ पानी से कर ही लेंगे। और एकदम आप इस साफ़ पानी से और आपको कलर दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। और मेरे, मैं कोई केमिकल नहीं लगाती हूँ दोस्तों, कुछ भी नहीं मंगाती हूँ, ना मैं पीताम्बरी मंगाती हूँ, कुछ भी नहीं, केवल मैं यही आटा, घर का आटा और हल्दी और केवल दही से ही मैं अपने ठाकुर जी को एकदम चमकाने लगती, चमकने लगते हैं। इसी तरीके से मैं इनको स्नान कराती हूँ। तो देखिएगा, इनको कर दिया है साफ़, एकदम साफ़ हो गए। जो भी है मेरे घर में जितने ठाकुर जी हैं उनको सबको बारी बारी से इसी तरीके से उसी से मैं कर रही हूँ, क्योंकि ये हल्दी का पानी है, कोई वैसा पानी नहीं है। तो देखिएगा, और ये सबसे छोटे रखे हैं वो मेरे ठाकुर जी, वो सबसे बड़े हैं, वो सबसे बड़े हैं, क्योंकि यही सबसे पहले मैं ख़रीद के लाई थी। पर दोस्तों दाऊ जी में मेरे साथ लोचा हो गया, मेरे को पीतल का बोल के सिल्वर के दे दिए थे और पैसे भी मैंने जितने मांगे उन्होंने उतने दिए। और ये मेरे सबसे छोटे हैं, ये जो मैं नहला रही हूँ ना, ये सबसे बाद में आए हैं, ये मेरे सबसे छोटे हैं, हैं तो पर मतलब हेल्दी लंबाई में बड़े हैं, वो मेरे सबसे बड़े बैठे हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से कान वगैरह जैसे बच्चों के साफ़ करते हैं उसी तरीके से कान वगैरह साफ़ करके रख दिए हैं दोस्तों। यहाँ मैंने पहना दिए इनको कपड़े, और कितने सुंदर अभी है। तो अभी मैं ऐसे ही पहना दूँगी कपड़े जो घर में नॉर्मल पहनते हैं उसी तरीके के। और अभी देखिएगा इनको बैठाल दिया है। और दोस्तों साफ फ़ोटो नहीं आई है, वीडियो को फुल वॉच करें। जो भैया दीदी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब लाइक कमेंट करना ना भूलें दोस्तों। जय माता दी।